नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल के ऊपर। मेरा नाम है Sandeep Jyani. उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। A very good evening to all of you. Highway engineering का दोस्तों हमारा ये सेशन चल रहा है जिसके अंदर हम ज्योमेट्रिक डिजाइन ऑफ हाईवे पढ़ रहे हैं। सभी को नमस्कार, सभी को good evening. A very good evening to all of you. दोस्तों स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल जो ऐप के ऊपर हम पढ़ रहे हैं, अगर आप वहां पढ़ना चाहते हैं तो कल नया चैप्टर स्टार्ट होने वाला है, geometrical properties of different sections, जिसके अंदर मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या है और पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है, इनके बेसिक प्रिंसिपल्स या इनके बेसिक डिफरेंसेस क्या हैं, मतलब क्या है, सिग्निफिकेंस क्या है, ये सारी चीजें डिस्कस करेंगे उस सेशन के अंदर। हमारा टाइम रहता है सुबह 9 बजे थियोरेटिकल सेशन या फिर ये कह लीजिए टॉपिक को समझने का, 11 बजे उससे एसोसिएटेड और एडिशनल क्वेश्चंस प्रैक्टिस वो हम वहां पर करते हैं। बात कर रहे थे दोस्तों हमारी highway engineering के अंदर जो टॉपिक चल रहा था Transition Curve. Super elevation कल हमने पढ़ लिया था, सुपर एलिवेशन पढ़ा, उससे रिलेटेड क्वेश्चन के एक्स्ट्रा वाइडनिंग हमने पढ़ लिया था। उसके बाद बात आती है ट्रांजिशन कर्व्स की। तो ट्रांजिशन कर्व के अंदर हमने कल ये डिस्कस किया था, एक बार फटाफट से हम रिवाइंड कर लेते हैं कनेक्ट करने के लिए कि ट्रांजिशन कर्व का पर्पस क्या है। आपको सबसे पहले एक छोटी सी चीज तो ये पता है कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है। You know it very well कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो होती है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जब भी हम किसी कर्व्ड पाथ के ऊपर जाएंगे तो वो mv² upon r हमारे ऊपर लगेगी। अगर हमें पता है कि यहां पे कोई कर्व आने वाला है, सर्कुलर कर्व आने वाला है और हमारी रोड जो है वो यहां से स्ट्रेट है, ये सर्कुलर कर्व आने वाला है और यहां पर हमारी रोड जो है वो एकदम स्ट्रेट थी। अब अगर आप एक स्ट्रेट रोड का मतलब कि रेडियस जो है, अगर रोड जो बिल्कुल स्ट्रेट थी तो उस वक्त सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कितना था, जीरो, क्योंकि रेडियस इनफाइनाइट थी। उस वक्त रेडियस की वैल्यू क्या थी, रेडियस वाज इनफाइनाइट, तो उसकी वजह से सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो लग रही थी वो जीरो लग रही थी। लेकिन अगर एक सर्कुलर कर्व पे बात करेंगे तो जब सर्कुलर कर्व पे पहुंचेंगे तो आपके पास रेडियस की वैल्यू हो जाएगी कैपिटल आर के बराबर, तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो है वो mv² upon are लगेगी। अगर आप ऐसा कर देते हैं कि एक स्ट्रेट रोड को डायरेक्टली एक कर्व्ड रोड से कनेक्ट कर देंगे तो होगा क्या, आपकी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एकदम से जीरो से लगती लगती mv² by r suddenly introduce हो जाएगी। तो आपको एक अनकंफर्टेबल मूवमेंट जो है वो वहां पर ऑब्जर्व होगी जब आप उस रोड के ऊपर जा रहे होंगे। एक तो ये हो गया। तो इसीलिए हम ट्रांजिशन कर्व इंट्रोड्यूस करवा देते हैं जिससे कि रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है ट्रांजिशन कर्व का एक तरफ इनफाइनाइट से लेकर के दूसरी तरफ एक फाइनाइट वैल्यू के बराबर पहुंचता चलेगा।
दूसरा कि यहां पर पेवमेंट की एक्स्ट्रा विड्थ भी प्रोवाइड करनी थी, तो वो एक्स्ट्रा विड्थ जो है वो भी धीरे धीरे ऐसे प्रोवाइड करते चलेंगे हम यहां पर। तीसरा फायदा क्या होता है Transition Curve का? तीसरा फायदा हमारे पास होता है कि अगर हमें रोड की आउटर एज को उठाना था, मतलब Super elevation प्रोवाइड करना था, पेवमेंट की आउटर एज को अगर हमें रेज करना था, तो आप एक फ्लैट रोड को चलते चलते एकदम से ऐसे टिल्ट नहीं कर सकते हैं। तो आपको धीरे धीरे, यहां पर एकदम फ्लैट थी, फिर धीरे धीरे ऐसे उठाते चलेंगे, उठाते चलेंगे, उठाते चलेंगे, तो जब तक आपका सर्कुलर कर्व स्टार्ट होगा, जहां पे आपका सर्कुलर कर्व स्टार्ट होगा वहां तक पहुंचते पहुंचते जितने अमाउंट से आपको ये पेवमेंट को राइज करना था, लेट से वो अमाउंट जो था वो कैपिटल ई था, वो आप राइज इजीली कर चुके होंगे। तो इसीलिए ये आपकी यहां पर मदद कर देगा। कुछ इस प्रकार से कि आपने पेवमेंट के आउटर एज को यहां से उठाते गए, उठाते गए, उठाते गए, उठाते गए और यहां तक जहां सर्कुलर कर्व आपका स्टार्ट हुआ वहां तक आपने इसको सफिशिएंट अमाउंट से रेज कर दिया जितना हमें चाहिए था। तो Super elevation जो भी हम कैलकुलेट कर रहे थे, चाहे वो आप बात कर लीजिए स्मॉल ई की टर्म्स में, चाहे आप बात कर लीजिए कैपिटल ई की टर्म्स में, तो वो हमने ग्रेजुअली यहां पर अचीव कर लिया इस Transition Curve की मदद से। इस Transition Curve की रेडियस इस एंड के ऊपर थी इनफाइनाइट, स्ट्रेट लाइन थी यहां तक पहुंचते पहुंचते Transition Curve जो था उसकी रेडियस कितनी हो गई, जितनी इस सर्कुलर कर्व की रेडियस थी, जितनी इस सर्कुलर कर्व की रेडियस थी उसके बराबर हो गई। तो ये Transition Curve का यहां पर फायदा हो गया। अब Transition Curve को प्रोवाइड करने के लिए क्या क्या कंडीशंस रिक्वायर्ड हैं, Transition Curve को प्रोवाइड करने के लिए कौन कौन सी कंडीशंस रिक्वायर्ड हैं, इन पे आते हैं। तो Transition Curve को अगर हमें प्रोवाइड करना है तो पहली स्थिति ये हो जाएगी कि कंफर्ट कंडीशन, सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन कैसे इंट्रोड्यूस किया जा रहा है कि किसी कर्व्ड पाथ के ऊपर अगर आप जा रहे हैं तो आपको वहां पर सर्कुलर मोशन में, आप यूं कह लीजिए एग्जैक्ट सर्कुलर नहीं है लेकिन tendency to go in circular motion है, तो वहां पर सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन आता है। तो आईआरसी हमें यह कहता है कि सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन जो है वो किस रेट से इंट्रोड्यूस किया जाए ताकि पैसेंजर्स को अनकंफर्टेबल ना लगे वहां पर। आप जैसे आपने रोलर कोस्टर झूले लिए होंगे, कोई भी एडवेंचर पार्क में आप जाते हैं जहां झूले होते हैं, वहां पे ऐसे राइड्स होती है ना जहां एकदम जाते ही एकदम घुमा देते हैं आपको, एकदम से चलते चलते टर्न आ जाता है तो हमें लगता है कि हम इस तरफ ऐसे गिरने वाले हैं। तो ऐसे ही जब आप किसी रोड पर जा रहे हैं, कोई कर्व आ गया, तो आपको ऐसी टेंडेंसी ना बने वहां पर कि अनकंफर्टेबल लग रहा है आपको उस टर्न के ऊपर, तो धीरे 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 सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन इंट्रोड्यूस करवाया जाए, कंफर्ट सिचुएशन वहां पर मेंटेन रहे। तो पहला तो उसके हिसाब से Transition Curve जो है वो प्रोवाइड किया जाता है कि उसकी इतनी सफिशिएंट लेंथ होनी चाहिए कि इस लेंथ तक हम यहां पहुंचते पहुंचते सर्कुलर कर्व पे एकदम कंफर्टेबल हो जाएं। दूसरा, कि आपको जो सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन इंट्रोड्यूस करवाना है, और सेंट्रीफ्यूगल सॉरी दूसरा जो पॉइंट है वो है सुपर एलिवेशन इंट्रोड्यूस करवाना। तो सुपर एलिवेशन इस प्रकार से इंट्रोड्यूस करवाया जाए कि आप हर 150 मीटर चलने के बाद 1 मीटर राइज करवाएं। ऐसे नहीं है कि यहां से सीधी एकदम फ्लैट पेवमेंट थी और थोड़ा सा एकदम डिस्टेंस ट्रेवल किया, बहुत ही थोड़े से डिस्टेंस में ऐसे पेवमेंट को उठा के जितना सुपर एलिवेशन चाहिए था उतनी प्रोवाइड कर दी। ऐसा नहीं करेंगे हम। हम क्या करेंगे, हर 150 मीटर पर अगर आप 150 मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करेंगे तब जाकर के 1 मीटर राइज करेंगे हम यहां पर, तब जाके 1 मीटर का राइज यहां पर प्रोवाइड करेंगे। मतलब जब आप हर 150 मीटर पे आप चल चुके होंगे तो आपको तब जाके आपको 1 मीटर का राइज प्रोवाइड करना है। तो rate of introduction of super elevation, super elevation introduce करवाते जा रहे हैं धीरे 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 यहां पर। तो rate of introduction of super elevation के अकॉर्डिंग ये लेंथ ऑफ Transition Curve होगा। आपको पता है कि अगर 150 मीटर पे जाकर के आपको 1 मीटर राइज करना है, या यूं कहें कि 1 मीटर अगर राइज करना है तो उसके लिए आपको 150 metre length of transition curve चाहिए होगा। अगर इतना राइज करना है आपको तो आपका लेंथ ऑफ Transition Curve इतना होना चाहिए। अगर आपको ई अमाउंट से राइज करना होता तो आप 150 टाइम्स ऑफ 150 मीटर इंटू ई कर देते, या फिर एक्स अमाउंट से अगर राइज करना होता तो आप उससे मल्टीप्लाई कर देते। तो ये है। तीसरा तरीका है कि आईआरसी जो स्पेसिफाई करके देता है कि लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व कम से कम इतनी होनी चाहिए। तो ये तीन क्राइटेरिया हमारे होते हैं। पहला criteria rate of introduction of centrifugal acceleration, दूसरा criteria rate of introduction of super elevation, तीसरा क्राइटेरिया हमारे पास आता है आईआरसी के अकॉर्डिंग। ऑब्जेक्टिव में और कौन कौन से सवाल आपसे पूछे जाते हैं, ऑब्जेक्टिव में कौन कौन से सवाल आपसे पूछे जाते हैं, इन पे आते हैं। तो मेजर ऑब्जेक्टिव में स्टेटमेंट्स आ जाएंगे कि हाँ Transition Curve प्रोवाइड करने के ऑब्जेक्टिव क्या थे। To introduce gradually centrifugal force between the tangent point and beginning of circular curve, to enable the driver turn the steering gradually for his own comfort, to provide gradual introduction of super elevation, to provide gradual introduction of extra widening, to enhance the aesthetic appearance of road. Road को अच्छा बनाने के लिए अलग अलग टाइप से Transition Curve प्रोवाइड किए जा सकते हैं, अलग अलग शेप के, स्पाइरल हो सकता है, लेमिनस्केट हो सकता है, क्यूबिक पैराबोला हो सकता है। अब इनमें से अगर हम बात करें कि आईआरसी कौन सा रिकमेंड करता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि आईआरसी कौन सा रिकमेंड करता है हमें, आईआरसी रिकमेंड्स, आईआरसी जो Transition Curve हमें रिकमेंड करता है वो स्पाइरल Transition Curve रिकमेंड करता है, क्योंकि स्पाइरल Transition Curve जो है वो हमारी सारी रिक्वायरमेंट्स को मीट कर देता है। कौन कौन सी रिक्वायरमेंट थी हमारी? पहला तो था कि कंफर्ट सिचुएशन होनी चाहिए, कि कर्व पर जब आए स्ट्रेट रोड से जैसे जैसे कर्व पे आए तो एकदम कंफर्टेबल होना चाहिए, हमारी राइड जो है वो कंफर्टेबल होनी चाहिए। तो हम कहेंगे कि rate of change of centrifugal acceleration जो है वो कंसिस्टेंट रहे या फिर स्मूथ रहे, तो ये कंडीशन रिक्वायर्ड है। दूसरे कंडीशन की अगर हम बात करें तो है radius of transition curve is infinite at straight edge. तो एक तरफ रेडियस जो है इनफाइनाइट होती है, ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, यहाँ पर रेडियस इनफाइनाइट है। नेक्स्ट बात करें, रेडियस जो है वो इनफाइनाइट से लेकर के कोई फाइनाइट रेडियस are के बराबर पहुंच जाती है। तीन तरीके से Transition Curve को देखा जाएगा, rate of change of centrifugal acceleration, rate of change of super elevation और रेट एम्पेरिकल फार्मूला जो आईआरसी रिकमेंड करता है। तो तीन तरीके से Transition Curve की लेंथ हमें पता करनी होगी। पहले केस में अगर हम बात करें तो Transition Curve की लेंथ हम पता करेंगे v³ upon CR से। पहला फॉर्मूला जो आपको याद रखना है वो याद रखना है v³ upon CR। अभी क्वेश्चन करेंगे इसके तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि कैसे स्टेप बाय स्टेप हमें करना है। V³ upon CR से कैलकुलेट करेंगे। याद रखने योग्य क्या क्या बातें हैं, v³ upon CR, इसमें आप याद क्या रखेंगे कि यहां पर स्मॉल v की वैल्यू मीटर पर सेकंड के अंदर पुट की हुई है। इन फॉर्मूलों को एज it is ही याद रखना आप कि स्मॉल v की वैल्यू मीटर पर सेकंड में है। c जो है, c है rate of change of centrifugal acceleration, कि सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन भी कैसे चेंज हो रहा है। जैसे वेलोसिटी होती है मीटर पर सेकंड, वेलोसिटी होती है मीटर पर सेकंड। अब आपको पता है कि अगर वेलोसिटी कैसे चेंज हो रही है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, इसी को तो एक्सेलरेशन बोलते हैं हम। वेलोसिटी कैसे चेंज हो रही है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ये तो इसी को तो एक्सेलरेशन बोलते हैं। तो ये तो मीटर पर सेकंड स्क्वायर में आ जाता है, लेकिन हम कह रहे हैं कि rate of change of centrifugal acceleration, acceleration का भी चेंज, तो metre per second square with respect to time कैसे चेंज हो रहा है, तो मीटर पर सेकंड क्यूब हो जाएगा। तो इसीलिए यहां पर जो c की यूनिट आती है वो मीटर पर सेकंड क्यूब आती है, अगर ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछता है तो। C की वैल्यू आती है 80 upon 75 plus 3.6 small v। Again यहां पर वैल्यू जो आपको दी हुई है v की, v आपको मीटर पर सेकंड में ही पुट करना है, मीटर पर सेकंड में ही पुट करना है। अगर कैपिटल V use करते हैं तो सिंपली 80 upon 75 plus capital V। अगर आप कैपिटल V use करना चाहते हैं तो 80 upon 75 plus capital V। यहां पर कैपिटल V जो है वो किलोमीटर पर आवर में यूज कर लीजिए, ठीक है।
ऐप के ऊपर जो टेस्ट वाली वीडियो है उसको देखने के लिए आपको क्या करना है, आपको ऐप पे जाना है, फिर उस कोर्स पे जाना है, फिर व्यू डेमो पे जाना है। डेमो पे जाएंगे जब आप तो वहाँ पे आपको दोनों टेस्ट के जो सेशंस हैं वो दिख जाएंगे, उनकी PDF मिल जाएगी। PDF तो टेलीग्राम पे भी आपको मिल जाएगी। चलिए आगे बढ़े। पहला केस, तो पहले स्टेप में आपको याद करना है v cube upon C R, short notes में यही लिखेंगे, length of transition curve as per rate of change of centrifugal acceleration, लिखा v cube upon C R, ये लिख दिया। फिर उसके बाद c की वैल्यू लिख ली 80 upon 75 plus 3.6 small v, या फिर 80 upon 75 plus capital V, ये लिख दिया। C की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, c की वैल्यू 0.5 से 0.8 के बीच में आनी चाहिए। अगर ऐसा है तो ठीक है, वो पुट कर दीजिए, अगर ऐसी नहीं आती है तो 0.5 लेकर के पुट कर दीजिएगा, या इस रेंज में कुछ भी वैल्यू पुट कर दीजिएगा। पहले केस में हमारी आ गई। दूसरे केस में क्या है, दूसरे केस में आपको याद रखनी है एक छोटी सी वैल्यू, ये दूसरे केस में आपको बस ये याद रखना है कि अगर प्लेन एंड रोलिंग टेरेन है तो उस केस में लेंथ ऑफ Transition Curve आप प्रोवाइड करेंगे जो वो 150 टाइम्स ऑफ x, मतलब x क्या है कि कितना राइज करवाना है आपको पेवमेंट को। अब वापस से चलते हैं हम इसी कर्व के ऊपर। हमने ये बोला कि 150 टाइम्स, 150 टाइम्स क्यों बोला, क्योंकि हर 150 मीटर लेंथ जब Transition Curve पर अगर आप चलते हैं तो 1 मीटर का राइज प्रोवाइड करना है, तो 1 मीटर चलने के लिए 150 metre length of transition curve चाहिए होगा, x metre चलने के लिए 150x चाहिए होगा, ई मीटर चलने के लिए 150 टाइम्स ऑफ ई चाहिए होगा। तो ये इसी लिहाज से हमने यहां पर बोला। अब ये जो पेवमेंट का आउटर एज हमने यहां पर रेज कर रखा है, इसको दो तरीके से Super elevation जो हमने यहां पर इंट्रोड्यूस करवा रखा है इसको दो तरीके से प्रोवाइड किया जा सकता है। पहला तरीका Super elevation प्रोवाइड करने का यह है कि अगर आपकी पेवमेंट कुछ इस प्रकार से थी तो आप सिर्फ और सिर्फ इस आउटर एज को उठा दीजिए। तो अब आपने इस तरीके से उठा दिया उसको कि पेवमेंट पहले ऐसी थी, अब आपने इसको ऐसे उठा दिया, तो अब आपने Super elevation यहां इस प्रकार से प्रोवाइड किया। तो आपने क्या किया, रेजिंग the outer edge, आपने क्या किया, रेजिंग आउटर एज ओनली, सिर्फ आउटर एज को आपने उठाया। दूसरे तरीके से Super elevation प्रोवाइड किया जा सकता है। हमें तो एंगल प्रोवाइड करने से मतलब है ना, हमें तो ये ई एंगल प्रोवाइड करने से मतलब था कि इतना टिल्ट कर देना है पेवमेंट को जिससे कि उस एंगल के कारण वो mg sin theta वाला कंपोनेंट नीचे की डायरेक्शन में या इस तरफ की डायरेक्शन में लगना शुरू हो जाए। हमें तो उसी से मतलब था ना जब हमने Super elevation की बात की थी, तो पेवमेंट को टिल्ट करने से मतलब था हमें। अगर हम इसको पूरा एग्जैक्ट ई ना उठाने के बजाय यहां पर तो ये स्मॉल ई, यहां पे ये कैपिटल ई, अब हम ये कह रहे हैं कि आप ये जो पेवमेंट थी आपकी इसके सेंटर के अबाउट रोटेट करके ऐसे कर दीजिए, तो यहां पे एंगल ई कह लीजिए, यहां भी एंगल ई कह लीजिए, इतना प्रोवाइड कर दीजिए। ऐसे भी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो दो तरीके से Super elevation प्रोवाइड किया जा सकता है। Super elevation दो तरीके से प्रोवाइड किया जा सकता है।
तो इन दोनों में से जो तरीका आप अडॉप्ट करते हैं उसके अकॉर्डिंग हमें डिसाइड करना होगा कि लेंथ ऑफ Transition Curve कितना होगा। क्योंकि अगर आपने इस तरीके से उठाया, अगर सेंटर के अबाउट रेज करके उठाया, तो सिर्फ इतना विड्थ ही तो हमें चाहिए होगा, इतनी हाइट ही तो यहाँ पर रेज करवानी होगी इस Transition Curve की लेंथ के अकॉर्डिंग। तो आप यहाँ पर जो वैल्यू पुट करेंगे वो उसी हिसाब से पुट करेंगे। तो आपको वैल्यू जो पुट करनी होगी, अगर पेवमेंट की विड्थ, एंटायर विड्थ जो पेवमेंट की थी वो W plus extra widening के बराबर थी, क्योंकि सर्कुलर कर्व है ना, तो सर्कुलर कर्व के ऊपर यहाँ पर एक्स्ट्रा वाइडनिंग भी प्रोवाइड करेंगे। यहाँ जो विड्थ ऑफ पेवमेंट होगा वो उसकी एक्चुअल विड्थ और जो एक्स्ट्रा वाइडनिंग प्रोवाइड किया इनके बराबर होगा। तो W plus W ये पूरा है। अब इस छोटे से ट्रायंगल को अगर हम ऑब्जर्व करें, अगर इस छोटे से ट्रायंगल को हम ऑब्जर्व कर लेते हैं तो इस ट्रायंगल के अंदर हमें क्या देखने को मिलेगा? इस ट्रायंगल के अंदर हमें यहां पर W plus WE by 2 एक तो ये देखने को मिलेगा, यहाँ पे एंगल जो है वो E देखने को मिलेगा, तो ये राइज कितना है वो मिल जाएगा हमें, ये राइज कितना है ये मिल जाएगा हमें, ये वाली वैल्यू मिल जाएगी। अगर ये वैल्यू हमें मिल गई, जितने मीटर भी ये है, x metre y metre जो मर्जी मान लीजिए, तो length of transition curve 150 times होगी यहाँ पर, 150 टाइम्स ऑफ जो भी यहाँ पर जितना राइज भी प्रोवाइड करना है। तो ये दूसरा तरीका हो गया। क्वेश्चंस के थ्रू इसे और देखेंगे हम फर्दर। तो ये बात आ गई हमारी Transition Curve की लेंथ प्रोवाइड करना किसके according, plain and rolling terrain. यहीं पे अगर हम बात करें कि बिल्टअप एरियाज अगर होते तो बिल्टअप एरियाज के अंदर आप, क्योंकि वहां पर लेंथ इतनी अवेलेबल नहीं होती है, जहां ऑलरेडी क्राउडेड प्लेस है, लोग वहां पर रह रहे हैं पहले से ही, तो उस केस में क्या होता है, आपको 100 हर 100 मीटर पे ही 1 मीटर का राइज आपको प्रोवाइड कर देना है। तो उस केस में यहाँ पर बिल्टअप एरियाज के केस में कम लेंथ मिलेगी Transition Curve की, हमें ट्रांजिशन जल्दी आएगा वहां पे। माउंटेनियस रीजन है तो माउंटेनियस रीजन में स्ट्रेट स्ट्रेच प्रोवाइड करना और मुश्किल हो जाता है वहां पर, या फिर ऐसे स्ट्रेचेस प्रोवाइड करना कि कोई कर्व आ रहा है तो आप उससे पहले एक अच्छा खासा लंबा डिस्टेंस लें Transition Curve का, तो वो पॉसिबल नहीं हो पाता है, इसीलिए वहां पर और कम हो जाता है, 60x हो जाता है। तो माउंटेनियस के केस में मैक्सिमम लिमिट, अगर आपसे ऑब्जेक्टिव में कोई पूछा जाता है कि rate of introduction of super elevation की मैक्सिमम लिमिट क्या है, तो माउंटेनियस के केस में वो 1:60 है कि हर 60 मीटर के ऊपर आप सिर्फ 1 मीटर का राइज दे पाएंगे। यहाँ पे अगर हम बात करें बिल्टअप एरियाज में तो हर 100 मीटर Transition Curve पर चलते चलते 1 मीटर उठा पाएंगे आप उसको। प्लेन एंड रोलिंग के अंदर हर 150 मीटर पे आप उसको उठा पाएंगे। अब ये कहानी जो यहाँ पे लिखी हुई है ये नोट्स में जरूर आप एज it is लिख लीजिएगा, लेकिन जब हम इसको क्वेश्चन करेंगे, अप्लाई करेंगे, तभी हमें ये समझ में आएगा कि एक्चुअल ये हुआ क्या। तीसरे केस की बात करें तो तीसरा केस आता है आईआरसी के अकॉर्डिंग एम्पेरिकल फॉर्मूला। तीसरा केस हमारा आता है आईआरसी के according empirical formula. Empirical formula कहता है 2.7 v square by r।
एम्पेरिकल फार्मूला IRC का क्या कहता है, 2.7 v square by r आपको यहाँ पर बताता है। इसके अकॉर्डिंग आपको कैलकुलेट करना है। v की वैल्यू यहाँ पर किलोमीटर पर आवर में पुट करनी है, क्योंकि ये कैपिटल V है तो आपको पुट करना है इसको किलोमीटर पर आवर के अंदर, 2.7 v square by r ये आपको पुट करना है अगर प्लेन एंड रोलिंग टेरेन है तो। अगर आपके पास है स्टीप एंड हिली टेरेन तो उस केस में capital V square by R put करना है, capital V square by R put करना है। ठीक है, एक छोटी सी चीज और होता क्या है कि आपका अगर सर्कुलर कर्व यहाँ पर कुछ इस प्रकार से बन रहा होता है, फिर उसके बाद आप ये स्ट्रेट पाथ था, एक Transition Curve की मदद से इसको जब कनेक्ट कर रहे होते हैं तो इस सर्कुलर कर्व को Transition Curve के साथ एकोमोडेट करवाने के लिए हम इस सर्कुलर कर्व को शिफ्ट कर देते हैं। तो जितने अमाउंट से शिफ्ट करवाया हमें इन कर्व्स को एकोमोडेट करवाने के लिए, एडजस्ट करवाने के लिए, उसे बोलते हैं शिफ्ट। तो ये जो शिफ्ट थी, इस शिफ्ट की वैल्यू की बात करें तो वो आती है लेंथ ऑफ Transition Curve का square upon 24 times of radius. तो ये भी ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। फटाफट से रिवाइंड करें, फिर क्वेश्चन करते हैं इसका। पहला फॉर्मूला यूज करना है as per rate of change of centrifugal acceleration v cube upon C R, जिसमें c की वैल्यू 80 अपॉन 75 प्लस 3.6 v use करनी है। वैल्यू आनी चाहिए c की 0.5 से 0.8। दूसरा formula as per rate of introduction of super elevation, super elevation कैसे इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, तो इस केस में 150x use करना है अगर प्लेन एंड रोलिंग, 100x use करना है बिल्टअप एरिया, 60x use करना है माउंटेनियस रीजन के अंदर। और इसमें फिर बता भी देना है कि आपने Super elevation प्रोवाइड कैसे किया, सिर्फ और सिर्फ आउटर एज को रेज करवा दिया या फिर आपने पेवमेंट के सेंटर के अबाउट इसको रोटेट कर दिया। चले आगे, तो ये यहां पर सिनेरियो आ जाता है, 150 टाइम्स x आपको यूज करना है। तीसरा फॉर्मूला IRC के अकॉर्डिंग, IRC हमें कहता है 2.7 v square by r use करना है प्लेन एंड रोलिंग टेरेन के लिए, और फिर आपके पास आता है shift L square upon 24 R। अब तीनों सिचुएशंस जो आई, पहली कंफर्ट की सिचुएशन थी कि सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन आराम से इंट्रोड्यूस हो जाना चाहिए, दूसरी थी कि rate of change of super elevation आराम से इंट्रोड्यूस होना चाहिए, तीसरी IRC कहता है कि इनसे ज्यादा ना हो।
कि कम से कम इतना Super elevation तो प्रोवाइड करना ही है। आईआरसी कहता है कम से कम इतना Super elevation तो प्रोवाइड करो ही करो। तो अगर तीनों बातों को कंक्लूड करें तो आपको लेंथ ऑफ Transition Curve जो अडॉप्ट करना होगा वो आपको length of transition curve adopt करना होगा तीनों सिचुएशन को सेटिस्फाई करने के लिए। ना तो सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन में वो अनकंफर्टेबल फील करवाए, ना वो कम पड़ जाए Super elevation को इंट्रोड्यूस करवाने में, और ना वो कम हो जितना आईआरसी कहता है उससे कि कम से कम इतना तो अडॉप्ट करिए। तो हम इन सब का मैक्सिमम अडॉप्ट कर लेंगे। करते हैं एक क्वेश्चन इसका जिससे हमें और समझ में आएगा। An expressway has 4 lanes. जो जो सवाल आपको डेटा देता है वो लिख लेते हैं। Given data, an expressway has 4 lanes, expressway की 4 लेन है। It is a divided highway, the expressway passing through a flat terrain. तो काम की बात क्या है यहां पर, फ्लैट टेरेन है, प्लेन एंड रोलिंग कह लीजिए आप, प्लेन टेरेन है। पहला सवाल आप सिर्फ देखिएगा, मैं यहां पर जो भी रिक्वायर्ड स्टेप्स होंगे वो लिख दूंगा, फिर कैलकुलेशन वाला पार्ट आप कर लीजिएगा, जिससे आपको भी फील होगा हाँ आपने भी पार्टिसिपेट किया, आपको भी ये क्वेश्चन समझ में आया। एक्सप्रेस वे की 4 लेन्स थी तो 4 लेन मैंने यहां लिख दी। डिवाइडेड हाईवे एक्सप्रेस वे जो एक फ्लैट टेरेन से पास कर रहा है, हॉरिजॉन्टल कर्व है, और उस हॉरिजॉन्टल कर्व की रेडियस जो है वो किसके बराबर है, रूलिंग मिनिमम रेडियस के बराबर है। तो हॉरिजॉन्टल कर्व की जो रेडियस इस क्वेश्चन में आपको दी हुई है वो रूलिंग मिनिमम के बराबर दे रखी है, आर रूलिंग के बराबर। और क्या दिया हुआ है, design speed is 120 kilometre per hour, तो स्मॉल कैपिटल वी की वैल्यू आपको 120 kmph given है। और क्या गिवन है, रूलिंग मिनिमम रेडियस कैलकुलेट करें, Super elevation कैलकुलेट करें, एक्स्ट्रा वाइडनिंग कैलकुलेट करें, length of transition curve calculate करना है। एक एक करके कैलकुलेट कर देते हैं फटाफट से। सबसे पहला पार्ट, सबसे पहले पार्ट की अगर हम बात करें तो ruling minimum radius, ruling minimum radius, आपको एक फॉर्मूला पता था कि E plus F is equal to V square upon 127 R। इस फॉर्मूले के तहत आप कहते हैं कि अगर E की वैल्यू मैं मैक्सिमम ले लूं, F की वैल्यू मैं मैक्सिमम ले लूं, तो V square upon GR या फिर कैपिटल V square upon 127 R, जो सेंट्रीफ्यूगल रेशियो वाला कंपोनेंट था उसको कौन काउंटरेक्ट कर रहा है, ये दोनों मिलके कर रहे हैं। हमारी कंफर्टेबल और सेफ्टी सिचुएशन के लिए और क्या पॉसिबिलिटी हम कर सकते हैं, हम ये कर सकते हैं कि R की वैल्यू बढ़ा लो, या ये बोल दें कि कम से कम इतनी तो R की वैल्यू प्रोवाइड करो जिससे कि ये V square upon 127 R वाला कंपोनेंट रिड्यूस हो जाए। जितना R की वैल्यू ज्यादा उतना ओवरऑल ये कंपोनेंट कम। तो E plus F maximum ले ले और फिर R की वैल्यू कम से कम इतनी तो अडॉप्ट करो आप। तो उस हिसाब से अगर हम देखें तो V square upon 127 E plus F, E और F की मैक्सिमम वैल्यू पुट कर दीजिए, 0.07 प्लस 0.15, यहां से वैल्यू आ जाएगी आपके पास। वैल्यू बताइए जल्दी से आर की, रूलिंग मिनिमम रेडियस कितना आएगा। उसके बाद Super elevation बताना है। 515.4, अगर length of wheel base 8 metre given है तो नंबर ऑफ लेन 2 होगा ना। In mechanical widening NL square, L की वैल्यू जो आपको गिवन है वही पुट करेंगे और लेन्स जितने इस सवाल में दी गई हैं वो पुट करेंगे आप। नंबर ऑफ लेन्स अगर 4 दे रखी है तो विड्थ ऑफ रोड कितना हो जाएगा? नंबर ऑफ लेन्स अगर 4 दे रखी हैं तो उस केस में विड्थ ऑफ रोड कितना पुट कर देंगे आप? 4 into 3.5, multiple lanes है ना, फर्स्ट चैप्टर के अंदर ही याद करते हैं ये हम कि अगर मल्टीपल लेन्स हैं तो हर एक लेन की विड्थ 3.5 मीटर, तो 3.5 इंटू 4 हो जाएगा 14 मीटर। बहुत बढ़िया। 515.39 आप बता रहे हैं, 515.39 मीटर, ये रूलिंग मिनिमम रेडियस आ गई। दूसरे पार्ट की तरफ चलते हैं। सेकेंड पार्ट आपको बोलता है, second part states that super elevation calculate करके बताएं। Super elevation अगर हमें कैलकुलेट करना है या डिजाइन करना है तो हम कहेंगे super elevation as per mixed traffic condition, super elevation as per mixed traffic condition. पहले मिक्स्ड ट्रैफिक कंडीशन के अकॉर्डिंग डिजाइन करने की कोशिश करेंगे। V square upon 225 R, V की वैल्यू 120 का स्क्वायर अपॉन 225 इंटू are की वैल्यू, are क्या है हमारे पास 515.39, यही यूज कर लेंगे और बताएंगे कि कितनी आएगी वैल्यू।
0.1241, 0.1241, जो कि बहुत ज़्यादा है। किससे ज़्यादा है? 0.07 से या फिर 7% से, क्योंकि रीजन आपको कौन सा दे रखा था, plain and rolling, plain and rolling 7% ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड कर सकते हैं और आपको ज़रूरत है इतने की। Therefore adopt E is equal to 0.07 and check for friction, check for friction required. कहने का अर्थ ये है कि आप क्या कर लें, E plus F required is equal to V square upon 127 R के अंदर E की वैल्यू को 0.07 पुट कर लें, फ्रिक्शन रिक्वायर्ड। और यहाँ से अगर सॉल्व करेंगे ना, क्योंकि ये और ये न्यूमेरिकली सेम ही वैल्यूज चल रही हैं, तो फ्रिक्शन रिक्वायर्ड आपके पास कितना आ जाएगा, 0.15। तो आप कह देंगे कि ठीक है। यहाँ तक तो बात हो गई, अभी हमारा Transition Curve स्टार्ट ही नहीं हुआ, उससे पहले जो ये कैलकुलेशन करने के लिए बोल रहा था तो वो किया 0.124 which is greater than 0.07, so we will provide extra widening E equals to 0.10 safe। क्यों? अच्छा, एक्स्ट्रा वाइडनिंग की आप बात कर रहे हैं, सॉरी। Super elevation अगर स्मॉल ई बोलते आप तो सुपर एलिवेशन तो 7%, 0.124 आया था तो हम अडॉप्ट कर लेंगे 0.07 और फ्रिक्शन रिक्वायर्ड 0.15 आ जाएगा, तो मैक्सिमम IRC कहता है 0.15 तक ले सकते हैं, वो ले लिया हमने। आगे बढ़ते हैं, part A done, part B done, extra widening पे आते हैं। Extra widening required, Extra widening वैसे तो 300 मीटर से ज़्यादा की रेडियस होती है तो रिक्वायर्ड नहीं होता है, लेकिन फिर भी हम यहाँ पर कैलकुलेट कर रहे हैं क्योंकि उसने कैलकुलेट करने के लिए बोल दिया है। तो extra widening WE is equal to NL square upon 2R plus V upon 9.5 root R। Number of lanes 4 हैं, लेंथ ऑफ व्हील बेस नहीं गिवन है तो आप लिख देंगे कि let L is equal to 6.1 metre, length का स्क्वायर 6.1 का square upon twice of R, R की value 515.39 plus velocity 120 divided by 9.5 root of 515.39। हमारे पास यहाँ से एक्स्ट्रा वाइडनिंग आ जाएगी जो कि आप बताएंगे कि कितनी आ रही है, 0.144 प्लस 0.556, 0.7 आ गया, 0.7 metre, 0.696, okay fine, very good. Ram Ram ji, Rashmi, Sandeep, Manu, Khushboo, Saurabh, travelling queen, Kaka, Rahul, Mickey, Puran, Leeza, Shekhar, Shibya, Shubhankar, Rajesh, Akshay, Abhishek, Aastha, Rajesh, very good, perfect, शानदार। सी की वैल्यू हमारे पास आ चुकी है। वापस चलें टॉपिक पे, पूछा था एक्स्ट्रा वाइडनिंग बता दिया। अब हमारा आज का जो टॉपिक था Transition Curve, ये आपसे पूछा जा रहा है। Transition Curve बहुत ही आसान है, पूरी कहानी थी सिर्फ समझने के लिए जो अब तक हमने समझा था। अब आप इसको एक्चुअल यूज करना देखिएगा कि कितना ईजी हो जाएगा Transition Curve को करना। सबसे पहले आपको Transition Curve प्रोवाइड करना है तीन कंडीशंस के अकॉर्डिंग, तो तीनों कंडीशंस को एक साथ लिख लेते हैं कि length of transition curve, length of transition curve जो प्रोवाइड की जाएगी वो कैसे प्रोवाइड की जाएगी, वो प्रोवाइड किया जाएगा मैक्सिमम किसका, length of transition curve first condition के according, length of transition curve second के अकॉर्डिंग, थर्ड के अकॉर्डिंग, ऐसे प्रोवाइड किया जाएगा। इनमें से अगर हम देखें तो first condition length of transition curve, length of transition curve as per rate of change of centrifugal acceleration, as per rate of change of centrifugal acceleration। इस केस में हमें पता है कि Transition Curve की वैल्यू हमें v cube upon CR चाहिए होगी, तो इसीलिए हम पहले rate of change of centrifugal acceleration कर लेते हैं। तो 80 upon 75 plus capital V, यहां से पता करें, वैल्यू पुट करते हैं, 80 upon 75 plus 120 equals to how much, calculate करें। घर घर की बात कब करेंगे, घर घर की बात करेंगे दोस्त। 0.41, 0.41, क्या ये वैल्यू कम आ गई? क्या ये वैल्यू कम आ गई? तो आप क्या कहेंगे कि ये वैल्यू होनी चाहिए थी 0.5 से लेकर के 0.8 के बीच में। तो आप कहेंगे कि therefore adopt C is equal to 0.5, C की वैल्यू 0.5 अडॉप्ट कर लीजिए। उसके बाद क्या बोलेंगे हम, next we will say that length of transition curve LS is equal to LS first case के अकॉर्डिंग स्मॉल v का cube upon C into R। अब मैं इसका कोई और फार्मूला आपको नहीं बता रहा हूँ कि डायरेक्टली कैपिटल V put करना हो तो कितना आएगा, ये अगर करेंगे तो फिर बहुत सारे फार्मूले हो जाएंगे याद करने को, इसीलिए बहुत ही सिंप्लीफाइड वे में लेकर के चलिएगा। Small v cube upon C R के फॉर्म में याद रखना है। स्मॉल v की वैल्यू पुट करेंगे 0.278 इंटू कैपिटल V और इसका क्यूब अपॉन C की वैल्यू are की वैल्यू, और यहाँ से बता देंगे कि कितना मीटर आया है। हाँ जी, जिन दोस्तों ने अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया है, अगर आपको ये सेशन अच्छे लगते हैं तो आप लाइक कर सकते हैं, नहीं लगते हैं तो बता दीजिए क्यों नहीं लग रहे हैं, फिर और मेहनत करेंगे। 144.06 आप बता रहे हैं तो सही होगा, 144.06 मीटर। पहला हो गया ये जो हमें केस करना था फर्स्ट, ये पता कर लिया। Length of transition curve as per rate of change of centrifugal acceleration. Done. Second पे चलें। सर घर घर की बातें करें क्या आप? मुझे लग रहा है आजकल आंटियों के संपर्क में ज़्यादा रह रहे हो, घर घर की बातों की आदत पड़ गई आपको। Second case, rate of introduction, length of transition curve as per rate of introduction, rate of introduction of super elevation, कि सुपर एलिवेशन कैसे इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है इसके हिसाब से।
देखिए हम ये कह रहे हैं कि for plane and rolling, क्योंकि सवाल में दे दिया गया था ना, for plane and rolling terrain length of transition curve इस सेकंड केस के अकॉर्डिंग 150 टाइम्स ऑफ x होगी। अर्थात जैसे जैसे अगर हम किसी कर्व के ऊपर जा रहे हैं तो इस कर्व पर अगर यहाँ पर x amount से हमें ये टोटल राइज प्रोवाइड करना था तो हम Transition Curve कुछ इस प्रकार से इंट्रोड्यूस करवा देंगे। हम कुछ इस प्रकार से इंट्रोड्यूस करवा देंगे कि हर 150 मीटर चलने पर 1 मीटर का राइज प्रोवाइड हो। तो जब 150 मीटर चलने पर 1 मीटर का राइज प्रोवाइड कर रहे हैं तो 1 मीटर के राइज में 150 metre length of transition curve चाहिए। x metre के राइज के अंदर हमें 150 इंटू x चाहिए होगी, सिंपल एज that. और यहाँ पर ये स्मॉल ई की वैल्यू, तो हम बोल देंगे 150 इंटू एक्स। अब ये स्मॉल ई की वैल्यू और ये यहाँ पर पेवमेंट की विड्थ कितनी है, पेवमेंट की विड्थ यहाँ पर है W plus WE। हम ये कहेंगे कि considering raise of pavement, क्या चलो ये करते हैं, let us provide super elevation by raising outer edge of pavement। कि हम सिर्फ और सिर्फ पेवमेंट के आउटर एज को उठा रहे हैं। अगर पेवमेंट के आउटर एज को हमने उठा दिया, लेट से x amount से उठा दिया अगर इसको, और ये आपके पास width of pavement W plus WE था, ये एंगल यहाँ पर E था। याद करो वो दिन जब हम कहा करते थे कि super elevation जो होता है वो tan theta के बराबर होता है, जो कि अप्रॉक्सीमेटली छोटे एंगल्स के केस में साइन थीटा के बराबर लिखा जा सकता है, जिसको हम लिख सकते हैं कि परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। और you can say that कि जो x की वैल्यू आएगी यहां से वो small e into W plus WE बन जाएगी। तो आप पुट कर सकते हैं, let's say this is equation 1, ये इक्वेशन 2 है, इनमें पुट कर दीजिए।
तो अगर हम पुट करेंगे इसके अंदर तो length of transition curve second case में 150 इंटू एक्स की जगह पे हमने पुट कर दिया है E into W plus WE, values put करें 150 इंटू E की value 0.07, width of the pavement 14 metre थी, एक्स्ट्रा वाइडनिंग 0.7 मीटर आई थी, यहाँ से लेंथ ऑफ Transition Curve आ जाएगा। बहुत दिनों से पिज़्ज़ा नहीं आया, पिज़्ज़ा खा ही नहीं रहे हैं दोस्त बहुत दिन से। 150 into 0.07 into 14.7, 150 into 0.07 into 14.7, 154.35। एक तो आप लोगों को ऐसे लग रहा है कि मास्टर ही लाइफ जी रहा है कि जब भी डोरबेल बजती है तो पिज़्ज़ा ही आता है इनके यहाँ, तो ये वाला केस हो गया। अब आप यूं देखें, हम इस सवाल के अंदर तो इतना ही करेंगे, हम इस क्वेश्चन के अंदर तो इतना ही करेंगे, लेकिन अगर आप कहते कि हम पेवमेंट को अगर रोटेट कर देते अबाउट सेंटर तो कैसे लिखते, तो मैं आपको यहाँ पर लिख करके बता देता हूँ, उसकी आवश्यकता नहीं है जब आप एग्जाम में इस सवाल को लिख रहे होंगे, आपको ऐसे मान लेना और इस तरीके से आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, 154.35 आप बता रहे हैं, परफेक्ट। ठीक है, अगर आप मानते, अब आप ये वाला पोर्शन ऑप्शनल है, ऑप्शनल कह लीजिए या फिर जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग है, just to understand, just to understand में हम ये लिख रहे हैं कि if pavement is rotated, if pavement is rotated about centre, कि अगर पेवमेंट को सेंटर के अबाउट रोटेट कर दिया जाता, पहले ये इस प्रकार से थी, अब हमने इसको सेंटर के अबाउट इस तरीके से रोटेट कर दिया, मतलब यहां से ये है कि एक तरफ से तो पेवमेंट को नीचे कर दिया हमने, एक तरफ से पेवमेंट को उठा दिया, लेकिन एंगल या Super elevation ई ही प्रोवाइड करेंगे। अब आप ये देखें कि अगर ये ओवरऑल विड्थ जो थी ये W plus WE थी, तो अब आपको यहाँ पर इस ट्रायंगल के अंदर जो शेडेड रीजन वाला ट्रायंगल है, अब आपको इस ट्रायंगल के अंदर क्या देखने को मिलेगा, अब आपको इस ट्राइंगल के अंदर ये वाला एंगल E, ये W plus WE by 2 और ये वाला अगर x amount से हमें पेवमेंट को राइज करना है तो वो x की वैल्यू हम देखने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस केस में अब x की वैल्यू क्या हो जाएगी, अब इस केस में अगर आप देखेंगे कि x की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो इस केस में x की वैल्यू हो जाएगी, वही आप यूज कर लीजिए कि e की value is equal to tan theta approximately equal to sine theta equals to perpendicular upon hypotenuse. तो ये आपके पास हो जाएगा E into W plus WE by 2। Therefore length of transition curve second case में अगर हम लिखते हैं तो 150 x होता और 150 इंटू x की जगह E into W plus WE by 2 आ जाता। और अब आप ये लिख सकते हैं कि 150 इंटू 0.07 इंटू W की वैल्यू आपके पास 14 एक्स्ट्रा वाइडनिंग 0.7 डिवाइड बाई 2 कितना आ गया, 150.35 लिखा है। और आंसर क्या आया था हमारा, 77.175। सर स्लोपिंग विड्थ नहीं होगी, W plus WE base horizontal होगी, वही W plus WE, वही बात है मेरे दोस्त। ठीक है, आप वैसे मान लीजिए, आप इसको बेस को मान लीजिए, इसको W plus WE मान लीजिए। हालांकि पेवमेंट जब टिल्ट हो गई तो उस जगह पर अगर हम यहाँ पे जाएंगे तो अब ये टिल्टेड वाली लेंथ ही तो लेंगे। जब पेवमेंट को टिल्ट कर दिया गया है तो ये ऊपर वाली विड्थ यही तो कंसीडर करेंगे, यही तो दिखेगी हमें जाके। लेकिन अगर आप कह रहे हैं कि नहीं सर ये तो बेस वाली लेंगे हम, बेस वाली ले लीजिए, क्या फ़र्क पड़ रहा है। तो फिर E is equal to tan theta, tan theta perpendicular upon base, वही चीज़ तो आ रही है, फिर भी न्यूमेरिकली वैल्यू तो यही बन के आएगी 77.175। अब इससे सीखने वाली बात हमें क्या मिली कि अगर ऐसे स्ट्रेचेस जहां पर Super elevation की वैल्यू, जहां पर length of transition curve provide करना ज़्यादा पॉसिबल नहीं हो पा रहा था, तो उस केस में सेंटर के अबाउट पेवमेंट को रोटेट कर देते हैं हम, तो हमें कम डिस्टेंस चाहिए होता length of transition curve provide करने के लिए, क्योंकि length of transition curve as per introduction of super elevation अगर हम देख रहे थे तो इस केस में ये Super elevation को इंट्रोड्यूस करवाने के लिए तो इतनी लेंथ हमें चाहिए थी। ये जो लेंथ ऑफ Transition Curve है ये हमें इसको इंट्रोड्यूस करवाने के लिए तो चाहिए थी, और अब क्योंकि सेंटर के अबाउट रोटेट किया तो कम राइज करना पड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि सेंटर के अबाउट रोटेट किया तो कम राइज करना पड़ेगा। इस चक्कर में यहाँ लेंथ ऑफ Transition Curve भी हमें कम ज़रूरत पड़ती है। लेकिन दिक्कत कहाँ आ जाती है, ऐसे केस जहाँ पर आप सेंटर के अबाउट अगर पेवमेंट को रोटेट कर रहे हैं, आपकी रोड जो थी वो कुछ इस प्रकार से जा रही थी कर्व के ऊपर, लेकिन आपने क्या करवा दिया, एक तरफ से तो कटिंग करवा दी। अब आपने एक तरफ से तो यहाँ इस सेंटर के अबाउट पेवमेंट को रोटेट करना है, तो एक तरफ से तो ऐसे कट करवाया, यहाँ पे तो कटिंग होगी रोड की, एक्सकेवेशन होगा, एक तरफ फिलिंग होगी, एक तरफ क्या होगा, फिलिंग होगी। तो अब इस कटिंग और फिलिंग के कारण ठीक है यहाँ का मटेरियल यहाँ पे यूज हो सकता है, या फिर जो भी रोड के सबग्रेड के लिए आप यूज कर रहे हैं वो यूज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक दिक्कत आ सकती है कि पहले जो नॉर्मल लेवल था ना ग्राउंड का, पहले जो ग्राउंड का नॉर्मल लेवल था यहाँ पर, अब इससे नीचे डिप्रेशन बन गया, गड्ढा बन गया, नीचे चला गया ये। तो बारिश के दिनों में अगर प्रॉपर ड्रेनेज ना प्रोवाइड किया जाए तो ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे आकर के पानी रुकना लग जाए। अगर कुछ ऐसा ऑब्स्ट्रक्शन, ऑब्स्टेकल यहाँ पे आसपास है कि पानी यहाँ रुकना शुरू हो जाएगा तो वो पेवमेंट को नुकसान पहुंचाएगा। तो ये एक इसका ड्रॉबैक होता है। ऑब्जेक्टिव में भी स्टेटमेंट फॉर्म के अंदर आपको कहीं ना कहीं ये देखने को मिल सकता है। तो पेवमेंट को सेंटर के अबाउट रोटेट करवाया है इस केस में हमने। अब आगे बढ़ते हैं। ये हमारा जस्ट टू लर्न वाला कंपोनेंट था, जस्ट टू अंडरस्टैंड वाला, राइट साइड वाला। हम अडॉप्ट ये वाला करेंगे, हम ये वाला अडॉप्ट करेंगे कि rotating of rising of pavement of outer edge only. वो सिर्फ ऐसा था कि इनकेस अगर आप ऐसा मानते तो। तीसरे पे चलते हैं, एज पर IRC। Third हमारा क्या है, length of transition curve, length of transition curve as per IRC। IRC के अकॉर्डिंग IRC क्या कहता है, IRC final में जो घर के दादाजी होते हैं, बुजुर्ग होते हैं, वो क्या बोलते हैं, जब आप कोई ना कोई डिमांड करते हैं, कोई भी अप्रूवल लेके जाते हैं उनके पास, तो आप अपने जुगाड़ अपने तरीके से सारी चीज़ें बताते हैं, फिर कुछ पापा बता देते हैं, कुछ मम्मी बता देते हैं, उन सबकी बातें मान लेते हैं। लास्ट में जो सबसे बुजुर्ग होते हैं वो क्या कहते हैं, ठीक है जैसा तुम्हें सही लगे तो वैसे कर लेना, लेकिन इन इन बातों का ध्यान रखना, ये लिमिट्स क्रॉस नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे दादाजी कौन है, IRC। IRC क्या कहते हैं कि भाई ठीक है, पहली दो कंडीशन कंफर्ट वाली कंडीशन चाहिए थी, उसके अकॉर्डिंग आप आपने लेंथ ऑफ Transition Curve देख लिया, Super elevation इंट्रोड्यूस करवाने के लिए कितनी लेंथ चाहिए थी वो आपने देख ली। तीसरा जो है, लेकिन ये भी ध्यान रखना कि length of transition curve, length of transition curve third case के अकॉर्डिंग IRC ने हमें क्या बोला, IRC ने हमें बोला कि 2.7 v square upon r, कम से कम इतनी ऑप्ट जरूर करना, तो कम से कम इतनी तो जरूर लेना ही लेना। तो 2.7 v square capital में पुट कर रहे हैं अपॉन R, V square upon 2.7 V square upon R। Plain and rolling terrain के लिए क्वेश्चन में अगर हिली टेरेन होता तो ये यूज करते V square upon R। 2.7 V square upon R use किया। अब आपने देखा कि v की वैल्यू तो थी 120 डिवाइडेड बाय r था 515.39 या 35, 39। पुट करें और बताएं कितनी वैल्यू आ रही है। 2.7 v square by R 75.43, बहुत ही बढ़िया, परफेक्ट। 75.43, 75.43, 75.43। अब आप अडॉप्ट क्या करेंगे, therefore length of transition curve is equal to maximum first case का, सेकंड केस का, थर्ड केस का। मैक्सिमम फर्स्ट केस के हिसाब से वैल्यू हमारी आई थी 144.06, सेकंड केस के हिसाब से हमारी आई थी 154.35। अब ये स्टार मैं लगा रहा हूँ इस पे, स्टार लगाने का मतलब टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाइड, कि हमने पेवमेंट को रोटेट नहीं किया, हमने पेवमेंट के आउटर एज को सिर्फ रेज किया था, तो वो वाला केस इनटू थर्ड केस हमारा जो कि हमने कैलकुलेट किया 75.43। तो आईआरसी कहता है कि 75.43 तो कम से कम होना ही चाहिए, तो हमने कहा ठीक है ये कम से कम होना चाहिए ना, हम तो फिर भी उससे ज़्यादा ही प्रोवाइड कर रहे हैं। इन तीनों का मैक्सिमम अगर अडॉप्ट करें हम तो वैल्यू आती है हमारी 154.35, 154.35 मीटर, ये हमारा आंसर हो जाएगा। Transition Curve की लेंथ इतनी अडॉप्ट कर लीजिए, 154.35। यहाँ तक समझ में आ गया होगा सबको Transition Curve क्या है, कैसे है। अगला सवाल खुद से करने का प्रयास करेंगे। Next question, Calculate the length of transition curve and shift using the following data. Design speed की वैल्यू दे रखी है, radius of circular curve, allowable rate of super elevation जो दिया है, पेवमेंट को रोटेट किया है सेंटर लाइन के अबाउट 1 in 50 आपको यूज करना है। पेवमेंट के विड्थ एक्स्ट्रा वाइडनिंग को इंक्लूड करते हुए 7.5 मीटर है। क्या फटाफट यहाँ पर सॉल्यूशन लिख सकते हैं? आपको लेंथ ऑफ Transition Curve जो एडॉप्ट करनी है वो एडॉप्ट करनी है मैक्सिमम किन किन केसेस का। पहला केस देखिएगा, first case rate of introduction of super elevation, rate of introduction of, sorry पहला वो केस लेते हैं, rate of change of centrifugal acceleration, rate of change of centrifugal acceleration, जिसमें c की वैल्यू हम कहेंगे कि 80 upon 75 plus v, 80 upon 75 plus 65। Homework में कर लेंगे, बहुत अच्छी बात है। 0.571, 0.571, क्योंकि ये वैल्यू 0.5 से 0.8 के बीच में है तो ठीक है। तो आपने length of transition curve first case के अकॉर्डिंग बोला v cube upon C R, v की वैल्यू 0.278 इंटू 65 का cube upon 0.571 into R. Radius of circular curve दिया हुआ है आपको यहाँ 220 मीटर, पुट करें। ओके सर, होमवर्क मैं करके आऊँगा, मेरा नाम याद कर लो। चलते पंखे में सर दे दिया जाएगा अगर सही में नहीं किया तो। या तो आप कमिट ना करें कुछ, इतने ईमानदार हो जाएंगे सर देख लेंगे, टाइम मिला तो कर लेंगे, लेकिन अगर बोल रहे हैं तो फिर करना पड़ेगा। 46.96, 46.96 मीटर पहला। दूसरा तरीका, next second part, Rate of introduction of super elevation के हिसाब से, rate of introduction of super elevation, और क्या कंसीडर करते हुए कि pavement is rotated about centre. अगर पेवमेंट को रोटेट किया सेंटर के अबाउट ई अमाउंट से, और यहाँ x की वैल्यू अगर ये चाहिए थी हमें, ये वाली value W plus WE by 2 थी अगर, तो आप कहेंगे कि length of transition curve second case के अकॉर्डिंग 150x, 150 into x की जगह लिख सकते हैं E into W plus WE by 2। क्यों लिख सकते हैं? एंगल is equal to आप लिख दीजिएगा यहाँ पर sine theta tan theta formula use कर लीजिएगा। 150 इंटू, बहुत ही प्यारी सी बात यहाँ पर कि ई की वैल्यू नहीं दी रखी, ई की वैल्यू नहीं दे रखी है तो E plus F is equal to V square upon 127 R से कैलकुलेट कर लीजिए, तो ई की वैल्यू आपके पास आ जाएगी, we square की वैल्यू 65 का स्क्वायर अपॉन 127 इंटू 220, ई की वैल्यू आ जाएगी। दोस्त आपको यहाँ पर टेरिन की जगह उसने सीधा सीधा ही बोल दिया 1:50 यूज़ करिए। शुक्रिया दोस्त। 65 65 divided by 127 divided by 220, 0.151 minus 0. ये क्या हुआ, v square upon 225 क्यों नहीं ले रहे? क्योंकि हम डिज़ाइन नहीं कर रहे, अगर डिज़ाइन कर रहे होते तो ले लेते। चलिए ठीक है, वो ले लीजिए आप, जो भी आप ले रहे हैं वो बता दीजिए। E is equal to V square upon, अब इसमें लेंगे तो मुझे लगता है और कम आ जाएगी वैल्यू, 65 स्क्वायर अपॉन 225 इंटू 220। इसके अकॉर्डिंग अगर कैलकुलेट करेंगे आप इसके अकॉर्डिंग 0.08 आ रही है ना, 0.08, तो आप कहेंगे so adopt E is equal to 0. So adopt E is equal to 0.07, वही यूज कर लेंगे। तो आपको E की value W plus WE statement देखिए, pavement width including extra widening, ये आपको 7.5 मीटर ऑलरेडी गिवन है, ये आपको 7.5 मीटर ऑलरेडी गिवन है, तो 7.5 मीटर है W plus WE divide by 2, यहां से बता दीजिए 39.375, 39.375 मीटर। दो केस हो गए। तीसरा as per IRC, as per IRC, IRC जी कहते हैं हमें 2.7 v square upon R, तो 2.7 65 का square divided by R, 51.85, 51.85 metre. Overall सवाल ये था कि लेंथ ऑफ Transition Curve बतानी है, तो हमने एक ब्रैकेट चालू किया था कि length of transition curve will be maximum of this. इस ब्रैकेट को क्लोज कर लेते हैं और यहाँ से बता देंगे कि लेंथ ऑफ Transition Curve जो अडॉप्ट किया जाएगा वो इन सब का मैक्सिमम अगर हम लेते हैं तो वो आ जाएगा IRC वाला 51.85। ऑब्जेक्टिव सवाल में अगर आपको कुछ भी ना दिया हुआ हो, वेलोसिटी दे रखी हो सिर्फ, रेडियस दे रखा हो सिर्फ, तो हमेशा IRC वाला फार्मूला आप यूज़ करना। ऑब्जेक्टिव सवाल में length of transition curve calculate करने को आ जाए और बाकी जानकारियाँ ना दी हो तो आप सिर्फ IRC वाला फार्मूला यूज़ करिए 2.7 v square upon R और उसके अकॉर्डिंग बता दीजिए। ऑब्जेक्टिव सवाल में अगर आपसे पूछता है कि length of transition curve velocity के साथ कैसे वेरी करती है, तो आपको क्या आंसर करना है, 2.7 v square by R, इसके साथ वेरी कर रही है।
ठीक है दोस्तों, अभी के लिए इतना ही। मिलते हैं हमारे अगले सेशन में। वर्टिकल कर्व स्टार्ट करेंगे हम नेक्स्ट सेशन के अंदर, Summit curve, valley curve, तो कल के सेशन में ये हो जाएगा एंड इसी के साथ हमारा ज्योमेट्रिक डिज़ाइन जो है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। कल ज्योमेट्रिक डिज़ाइन कंप्लीट कर लेंगे, फिर उससे रिलेटेड प्रैक्टिस क्वेश्चंस और वो करेंगे। फिर उसके बाद एक दिन हाईवे की कहानियाँ, हाईवे की हिस्ट्री, हाईवे की जानकारियाँ जो है वो हम पढ़ेंगे। मिलते हैं हमारे अगले सेशन में। Till then take care, bye bye. इस सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ भी आप इसे शेयर कर सकते हैं। अभी प्लेटफॉर्म की अगर हम बात करें तो जो हमारा ऐप है उस ऐप के ऊपर अभी हम पढ़ रहे हैं, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल चल रहा है। अगर आप वहाँ पर पढ़ना चाहते हैं कंप्लीट कोर्स जिसके अंदर प्री टू मेन सब कुछ, क्या यूट्यूब पर हम पूरा नहीं पढ़ रहे क्या? यूट्यूब पे भी हम सिलेबस के हिसाब से पढ़ रहे हैं। आप सिलेबस चेक कर लीजिएगा, कंक्रीट टेक्नोलॉजी पढ़ा है, एक एक टॉपिक सब सिलेबस से मैच कर लीजिएगा, आपको मिलेगा। तो ऐसी कोई बेईमानी नहीं है कि यूट्यूब के ऊपर अगर आपको बोल दिया जा रहा है कि यूट्यूब पे फ्री पढ़ाएंगे तो यूट्यूब पे फ्री पढ़ाया नहीं जा रहा। यूट्यूब पे भी कंटेंट फ्री अवेलेबल है। लेकिन अगर आपको एडिशनल हेल्प चाहिए, अगर आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करने हैं, अगर आपको प्री के साथ साथ मेंस की तैयारी करनी है और इन डेप्थ अगर आपको पढ़ना है, आपको एक एक कॉन्सेप्ट जो है वो जान के फिर उसके बाद आगे बढ़ना है, आप सारे के सारे जो technical subject as well as non tech वो आपको मिल जाएगा। आपको डेली प्रैक्टिस सेशंस मिल जाएंगे। जो आपका होमवर्क वाला पोर्शन होता है, जैसे अभी हमने हाईवे पढ़ लिया, अब होमवर्क में आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप इसको रिवाइज़ करेंगे, उसके मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, कहाँ कहाँ आप गलतियाँ कर सकते हैं वो आइडेंटिफाई करेंगे और वो सारा काम आप करेंगे। लेकिन फिर भी आपको कोई असिस्टेंस चाहिए, आपको कोई हेल्प चाहिए, आपके दोस्त की तरह, बड़े भाई की तरह अगर आपको लगता है कि आप साथ में मिलकर पढ़ पाएँ, तो फिर वो प्रैक्टिस सेशंस यहाँ पर काम कर जाते हैं कि आपने क्लास में पढ़ा, फिर प्रैक्टिस सेशन में पढ़ा, सेम वहाँ पर आपको डाउट सेशन जो है वो मिल जाएंगे। वीकली टेस्ट जो है वो होगा, पूरे आपने वीक में जो भी पढ़ा उसी का टेस्ट हो जाएगा। तो इस कोर्स में आप एनरोल करना चाहें तो कर सकते हैं, टोटली अप टू you. अगर आपने ऐप डाउनलोड नहीं किया तो ऐप ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। कोर्स लेना ना लेना अलग बात है, क्योंकि ऐप के ऊपर आपको यहाँ पर यूट्यूब की PDF जो है वो भी मिल जाएंगी, कुछ और अपडेट्स होती हैं वो भी मिल जाया करेंगे आपको, और जो demo session, free live test sessions वो हैं वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आप कोड यूज़ कर सकते हैं NEWSTART, जिससे आपको 10% इंस्टेंट ऑफ मिलता है। न्यू स्टार्ट यूज़ कर सकते हैं। Okay, thank you so much. See you in next session. Till then, take care.